प्रेंड्स मैं हूँ राजान और आप देख रहे हमारे हिंदी यूटूब चैनल दिलिप टेलर सेंड बुटिक दोस्तों हमारे वीवर्स और सस्क्राइबर की तरफ से बहुंच ज्यादा कमेंट आ रहे हैं जिसमें मैंने उन्हें कटोरी ब्लाउज का कटिंग बताया है उसम को भी आपको डिटेल से एक्स्प्लेंड करके बता रहा हूं दोस्तों आज मेरे पास टाइम की थोड़ी सी कमी है मुझे बाहर जाना है इसलिए इस वीडियो को अपलोड कर रहा हूं और इसके बाद मैं कल एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें आप लोग देखेंगे क कि हम नाप के ब्लाउज का मेजरमेंट ले करके किस तरीके से ब्लाउज की कटिंग करते हैं कटोरी ब्लाउज की कटिंग को मैं एकदम डिटेल से आप लोगों को बता दूंगा इसके लिए आप लोगों को छिंता करने की जरुरत नहीं है वीडियो पसंद आया तो इसे ला कर रहें हाँ ऄह कि अभी तक हमने आपको पेपर का कटिंग बताया था और आज उस पेपर को रख करके हम नुद्स की किस प्रकार से करेंगे उसको बताएंगे तो हम सबसे पहले बैक वाले पार्ट को इस इस प्रकार से भीचा लेंगे और भीचाने के बाद इसके मार्किन करेंगे कि अभी तक मैंने ब्लाउज पर कटिंग करना नहीं बताया था इसलिए पेपर कटिंग पे मैंने जो ब्लाउज पर हम काटेंगे बिल्ट उसका मार्जिन नहीं बताया था कि इस मार्जिन को देना बहुंद जरूरी है कपड़े में नहीं तो बेल्ट छोटा हो जाएगा इस प्रकार से हमने फेपर को रख करकरके फिकस सका निसान लगा लिया है कहीं पे ये इंज भी हमने इश्टर नहीं बढ़ाया हैे दोस्तों क्रॉस पट्टी को काटेंगे। इसके लिए हम फिक्स पेUA 07ieten निसान लगाएंगे कहीं पे भी हमें थोड़ा सभी मारजिन नहीं देना है। तो यहां पर भी हम पूर == पस निसान लगाएंगे एक बराबर मार्किंग कर लेंगे कि इस प्रकार से हमने क्रॉस पट्टी के लिए भी निस् unquote लगा gva लिया तो चले अब बेनट के लिय gehört जो हमारा मेन हिस्सा है वो यह बेल्ट ऐए हिस्सा है यहु altar क्षां के डिंग करेंगे तो बेल्ट में ही हम Meister इस्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे इस्के अलावा हमें किसी भी पार्टमें इस्ट्रा-margin नहीं देना है और आप देख सकते हम इसमें कितना margin दे रहे हैं प्रकार से और इतना margin देने के बाद दोस्तों हमने इसमें सिर्फ जो नीचे वाला हिस्सा है just that margin दीया है और बांकी जगähän के में या है सिर्फ इतना ही स्केंना आपको कपड़े पर दिनाए उसके बाद हम कट्राइब क कट उरी का भी निसान लगाएंगे कट्राइब कहimporte bets लगाएंगे जहाँ पर जाल है कर इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमने कटोरी पर भी बिल्कुल इस्ट्रा मार्जिन नहीं दिया है जो मार्जिन हमें मेलत पर देना हैं कि इस बात को मैं बारे बार बता रहा हुं कि हम тебя यहां अस्तिन biscuit तो दोस्तों जब हम अस्तीन मार्किंग करेंगे तो ऊपर भी हम एक बराबर इस प्रकार से मार्किंग करेंगे अधिश्ट्रा मारजिन नहीं देंगे और जो कुटका हम काटे हैं उसके ऊपर एश्ट्रा जगह है वो हम तुर्पाई के लिए छोड़े हैं ये एक साधा ब्लाउज है अस्तर वाला ब्लाउज होता है तो हम इसमें तुर्पाई के लिए जगा नहीं छोड़ते हैं देख सकते हैं इतना मार्जिन हमने इसमें तुर्पाई के लिए दे रखा है जो कि हमने पहले ही फर्मा पे ही मार्किंग कर लिया है और आप एक बार फिर से ध्यान देंगे कि हम किसी भी जगा पे इस्ट्रा मार्जिन नहीं दिये हैं अस्तिन पर जो मार्जिन हमने दिया वह तुर्पाई के लिए है और बेल्ट पर जो मार्जिन हमने दिया है उसी मार्जिन को केवल हमें कपड़े पर बढ़ाना है जो की पॉन इंज का मार्जिन है तो चलिए अब इसकी कटिंग को सुरू करते हैं कि बिल्कुल फिक्स निसान पर हम इसकी कटिंग करेंगे दोस्तों इस चीछ को मुझे बताने की जरुरत नहीं थी लेकिन बेल्ट वाले प्रॉब्लम के लिए बहुत कमेंट्स आ रहे हैं तो उसके लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं और इसके बाद मैं जो आर मोहल वारी प्रॉब्लम है उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा ना आपके ब्लाउज से हमकी इस प्रकार से कर्टूरी ब्लाउज की कटिंग करेंगे उसको आप कल देखिए इस तरीके से आप इसकी कटिंग कर सकते हैं करेंगे कहीं पर्ट को हम निसान के उपर ही कटिंग करेंगे कहीं पे भी इस्ट्रा मार्जिन नहीं देंगे टॉक쳤 और हाण करेंगे कर medical coa हमस परल्स फाहिर, यहुके सबस्राण अरह उसा मानीज कराते हैं इसちゃो पिल्पूरी को आप summarize ्य posed मुशोरी चैसे कि जस उसक chiे से स।ल° और ब्लाफ पर् पर पिल्वहाय ऐक इस प्रकार से बेल्ट की भी कटिंग हो जाएगी उपर वाले निसान पर ही कटिंग करेंगे इस बात का फाज ध्यार रखेंगे अधर को अधर कि अ-धर में अ-धर कि अ-धर के खिशन गया अ-धर कर दो तोरी में जो टक्स के लिए निसान हमने लगाया है उस पर कुटका काट लेंगे इस प्रकार से और जो सेंटर का निसान है उस पर हम कि दोनों साइड इसको मार्किंग करेंगे इस प्रकार से हाथ रख लेंगे उसके बाद इस तरीके से मार्किंग कर देंगे कि उसके बाद हम लास्ट में आस तिन की कटिंग करेंगे इस पे भी हम सेम जो निसान हमने लगाया उसी के उपर कटिंग करेंगे कहीं पे भी इस्ट्रा छोड़ करके हमें कटिंग नहीं करना है कि हैं थो इसे सब्सक्ता प्राइबे थाईबे उसकतार हैं तो पर रख पर रख अब इस तरीके से हमने सभी कट को लगा लिया है और यह जो ब्लाउज है वो कट के पूरी तरह से त्यार हो गया है इस प्रकार से पाचों पॉर्ट को जब हम काट लेंगे तो अपने कटिंग को सही है गलत है इसको छेक करने का बहुत ही असान तरीका है इसको आप देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे क्रॉस पर्टी को बैक वाले पार्ट के उपर रखेंगे कि इस तरीके से और इसको बराबर हम मिला करके देखेंगे कि कहीं पर उपर नीचे तो नहीं होता है कि आप देख सकते हैं यह बिल्कुल बराबर आ रहा है कि उसके बाद हम नीचे हिस्से में बेल्ट को रखेंगे इस प्रकार से तो इसमें जो हमने एस्ट्रा मार्जिन दिया है वो सिलाई में दब जाएगा उपर और नीचे और उसके बाद जो हमारा फिक्स नाप है उस हिसाब से इस ब्लाउज की सिलाई होगी इसके बाद हम चेक करेंगे कटोरी को कटोरी चेक करने का बहुत ही असान तरीका है इस प्र हमारा जो में हिस्सा है जिसको हम आर्म होल कहते हैं तो आर्म होल की सिल्टिंग को आप देखेंगे उपर हम इस प्रकार से जितना हम सिलाई में दबाएंगे उसको मौड लेंगे और मोडने के बाद इधर जो हमने एश्ट्रा मार्जिन दिया हुआ है सवाइंज का उसको बिजाई क्राहिं करते हैं एक सब्सक्राइब करेंगे लिए नहीं हो फिंपर भूड़ा सा और मोहल को छ्डाट लेंगे झागि अबहुत से लोग इस बात के लिए मुझे मैं कर रहे हैं कि आर महुल की लंबाई कम हैं कम हैं तो इसमें आर मह decade की लंबाई कम नहीं है इस तरीके से जब आप इसको सिलाई करेंगे तो हलका सा कपड़ा फैल जाता है तो फैलने के बाद हम इसमें इस प्रकार से आरम होल को इतना छाटेंगे इस चीज को मैं कल आपको और डिटेल से बता दूंगा और जब हम सिलाए करेंगे तो इसको और डिटेल से इसको बताने की कोशिस करेंगे कि किस तरीके से हम बाजुओं की फिटिंग करते हैं आर महुल वाली प्रॉब्लम आप लोगों की सॉल्व हो जाएगी इसके लिए आप चींतना करें अगर या वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें